हेलो सर मेरा एक सवाल है तो आप कई कॉलेजों में आकर बहुत सारे भाषन दे रहे हैं और मेरे खयाल से बस ये एक ही जीवन है आपने किसी की कलपना से भी कहीं अधिक हासिल कर लिया है एक बड़ी फाउंडेशन इशा योगा केंद्र कई दूसरे केंद्र कई सारे शीश्य ये सब एक ही जीवन में अगर कोई आम आदमी ये सब करना चाहे तो मेरे खयाल से इसमें कम से कम तीन पीडियां लगेंगी जबकि आपने एक ही जीवन में इसे कर दिखाया है तो आपकी काम्याबी का राज क्या है बचपन में आपने साबून के बुलबुले उड़ाए थे? साबून के बुलबुले? तो जब आप साबून के बुलबुले उड़ाती थी, क्या आपने देखा कि किसी का बुलबुला इतना बड़ा हो जाता था और आपका सिर्फ इतना बड़ा था? हर किसी के फेपड़ों में हवा थी, मगर किसी का बुलबुला बड़ा था और किसी का छोटा ऐसा क्यूं होता है? देखे जब बात आती है शरीर की, तो ये मेरा शरीर है, वो आपका शरीर है, ये बिल्कुल साफ है, इसमें कोई उलजन नहीं है, है न? ये मेरा शरीर है, वो आपका शरीर है, ये मेरा दिमाग है, वो आपका दिमाग है, मगर जब बात जीवन के आती है, तो मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं होती है, ये एक जीता जाकता ब्रमांड है, आप अपने सिस्टम में कितना जीवन पकड़ पाते है इसी से आपके जीवन का आकार और विस्तार तै होता है किसी को बड़ा बुलबुला मिला किसी और को छोटा बुलबुला पुप, वो फूट गया अब पहचान नहीं सकते कि मेरी हवा कहा है और आपकी हवा कहा है, है न? तो इसी तरह जब बात जीवन के आती है तो मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं होती मेरा शरीर और आपका शरीर, मेरा दिमाग और आपका दिमाग स्पष्ठ होते हैं मगर मेरा जीवन और आपका जीवन नहीं यहां जीवन है, प्रचूर मात्रा में है, यह एक जीता जाकता ब्रहमांड है आप अपने भीतर कितना जीवन पकड़ पाते हैं, यह आपके जीवन का विस्तार और फैलावत तै करेगा एक व्यक्ति जो काम सौ सालों में करता है, कोई सिर्फ दस साल में कर लेता है सिर्फ जीवन की तीवरता के कारण जब मैं कहता हूँ जीवन की तीवरता, तो इसके कई अलग-अलग नतीजे निकल सकते है देखिए, ऐसे समय रहे, उदारन के लिए कुछ खास कारोबार तेजी से बढ़ है मान लिजे, कुछ वैवसाय जैसे, अमेरिका में लोगों पर इसकी धुन सवार है तीन साल के अंदर किसी ने लाखों डॉलर का बिजनेस खड़ा कर लिया जैसे माइक्रोसॉफ ने विकास किया, या फेस्बुक ने विकास किया, या किसी और ने विकास किया ये मुख्य रूप से तकनीकी विकास के कारण हुआ है कोई उस तकनीक का लाब उठा लेता है किसी और समय में ऐसा नहीं होता तो वो अलग बात है लेकिन अगर आप कोई ऐसी चीज बनाना चाहते हैं जो बहुत बड़ी है बहुत महत्वपून है बड़ा या छोटा ये मुद्दा नहीं है महत्वपून है तो आपको जीवन की तीवरता चाहिए एक चीज है कि आपने कितना सारा जीवन पकड़ा है ऐसे मैंने पहले भी कहा कि योग व्यक्तिकत अस्तित्व की सिमाव को मिटा देता है मतलब एक तरह से आप ब्रह्मांड को अपने अंदर घुषने दे रहे हैं जब ब्रह्मांड आपके खिलाफ नहीं होता बलकि आपके अंदर घुषता है या आपका एक हिस्सा होता है तो आपके पास भरपूर मात्रा में जीवन होता है जब आपके पास भरपूर जीवन होता है, तो आप साजहा करने में संकोश नहीं करेंगे, जब आप बड़े रूप में साजहा करते हैं, अपने जीवन को बाकी लोगों के साथ, तो सुभाविक रूप से वे उसे बहुत महत्व देंगे, क्योंकि हर कोई जमा करने की कोशिश कर रहा है, कोई उसे साजहा करने के लिए तयार है, तो सुभाविक रूप से आपके आसपास एक बड़ा उच्छाल होगा, इससे कई सारी चीज़ें होंगी, इससे आपके बहुत से दोस्त और बहुत से दुश्मन बनेंगे, कई लोग जिनसे आप कभी नहीं मिले, आपके दुनिया में ये चलता रहता है, तो जब हम बात करते हैं कि कैसे इतने कम समय में इतना कुछ किया जा सकता है, ये कोई कम समय नहीं है, ये 37 सालों के लगतार मेहनत का नतीज़ा है, हफते के सातों दिन, हर दिन 20 घंटे, करी 25 साल, 25 साल से भी जादा, मैं औसतन दिन में सिर् धाई घंटे सोया हूँ, नींद से महरूम नहीं, बस मैंने अपने जीवन उरजाओं को इतना तीवर रखा कि नींद कोई समस्या ही नहीं थी, कई बार मैं तीन दिन, चार दिन तक नहीं सोया, लगतार काम किया है, ऐसा नहीं कि आपने कोई दवा खाली है और सो नहीं रहे बस उदेश की तीवरता और आप जो कर रहे हैं उसके प्रती प्रतिबधता के कारण, आज मैं गर्व से कह सकता हूँ कि मैंने अपने आसपास हजारों लोग तैयार कियें, वे सब इसी तरह पागल हो गए हैं, वे सब इसी तरह काम करने लगे हैं, जादा तर लोग, आप न कोई आनन्दित है, अगर आप योग केंद्र आकर देखें, आपको सबसे आनन्दित चेहरे दिखेंगे, मगर वे कभी छुट्टी पर नहीं गए, उनके पास कोई भी चीज नहीं है, उनकी जेब में पैसे नहीं है, मगर वे आनन्द में हैं, क्योंकि वे जीवन के नशे मे हैं, सच मुझ, ये कुछ ऐसा है, क्या आपने कभी ध्यान दिया है, कि किसी खास दिन, अगर आप बहुत अधिक खुश हैं और आनन्द में हैं, तो आप हर काम करने के लिए तयार होते हैं, कोई समस्या नहीं हैं, कितना भी काम, लेकिन थोड़ी सी निराशा और आपके कद जटने लगेंगे, मैं पिछले 37 सालों से कभी निराश नहीं हुआ हूँ, ऐसा नहीं है कि सब कुछ सही चलता है, कई चीजें उस तरह नहीं होती जैसी मैं चाहता हूँ, दरसल कुछ भी मेरे इसाब से नहीं होता, यही सच है, क्योंकि मेरी उमिदें वहां उपर हैं, जब हमारे शुरू कियेगे कुछ आंदलोनों में, लाखों की तादाद में लोग जूटे, तो किसे ने मुझसे कहा, देश के एक बहुत प्रमुख व्यक्ति ने, सद्गुरू, इस तरह की भीड सिर्फ महात्मा गांधी के सामने जूटती थी, मैंने कहा नहीं, आप तो ल दुश्मन मौझूद हो, तो आप आसानी से भीड जमा कर सकते हैं, अब मेरा मकसद यह है, कि मैं लगातार लोगों को याद दिलाता रहता हूं, कि आपके जीवन में एक ही दुश्मन है, वो है आप, अगर आप इस शक्स को ठीक कर दें, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, आपके पास सिर्फ एक दुश्मन है, वो है आप खुद, अगर आप इस व्यक्ति को ठीक कर दें, तो जीवन बहुत बढ़िया है, तो जब कोई बाहरी दुश्मन नहीं होता, तो लोगों को एक मकसद की और ले जाना बहुत मुश्किल होता है, मगर लोग सिर्व भारत ही बलकि पूरी दुनिया में बहुत बढ़िया तरीके से आगे बढ़े हैं, कई देशों के लोग काफी दवाब डाल रहे हैं, सद्गुरु आपने भारत में काफी कुछ कर लिया है, आपको यहां कर रहना चाहिए, यहां रुकिए, यह कीजिए, वो कीजिए, मैं आपको यह इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप लोग जवान हैं, अगर आपमें से हर एक में उर्जा और गतिविधी का जोश भर जाए, तो यह देश, जो युवाओं का देश है, तेजी से विकास करेगा और एक अनुखा चमतकार बन जाएगा, क्योंकि यहां युवाओं की संख्य सबसे अधिक है, आपके पास जरूरी तीवरता और संतुलन का होना महत्वपूर्ण है, क्योंकि संतुलन के बिना तीवरता आपको पागल बना देगी, अगर आपके पास तीवरता और संतुलन है, तो हम इस देश को एक चमतकार बना सकते हैं, इस देश में हमें जो समस्या अगर आप दूसरे देशों को देखें, अगर आप इस दुनिया का इतिहास देखें, तो जिस देश ने सिर्फ एक पीड़ी में अपनी बड़ी आबादी को गरीबी से संपन्नता तक पहुँचा दिया, वो है चीन. मगर उन्होंने काफी जोर जबर्दस्ती और पीड़ा के साथ ऐसा किया, काफी पीड़ा पहुचाते वे, लाखों मर गए, इतनी पीड़ा, इतनी ताकत का इस्तेमाल. मगर आज, भारत एक देश के रूप में ऐसी देहरी पर है, जहां अगर हम सब लोकतांतरिक प्रक्रिया से अगले 5-10 सालों में सही चीज़ें करें, तो एक लोकतांतरिक प्रक्रिया के जरिये, किसी बंदूग के बिना, या खून बाहे बिना, हम एक अरब लोगों को एक ज दस सालों में सही चीज़ें करें, तो आप इस देश को रुपांतरित होते देख सकते हैं, हम बंदूकों या खून के बिना, उस तरह की क्रांती के बिना, बस लोकतांतरिक प्रक्रिया से ऐसा कर सकते हैं, हम उस देहरी पर बैठे हैं, बस हमें देहरी पर अधिक लंबे समय तक नहीं बैठना चाहिए, हमें अगला कदम उठाना चाहिए और अगला कदम, लोगों की एक पीड़ी के रूप में ये हमारे हाथ में हमें वो करना होगा.